नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. शुक्र का राशि परिवर्तन होने जा रहा है 31 जुलाई की दोपहर 2:40 पर। शुक्र अभी तक Kark Rashi में थे, अब वो सिंह राशि जो सूर्य की राशि है प्रवेश करेंगे। तब सिंह राशि में जब शुक्र आएंगे तब धन वृद्धि योग, लक्ष्मी नारायण योग बनाएंगे और देवी लक्ष्मी की कृपा भी बरसेगी। लेकिन आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम ये जानेंगे विस्तार से। भौतिक सुख सुविधाओं से भरपूर जीवन देने वाला ग्रह शुक्र यहाँ पर 24 अगस्त की देर रात तक रहेंगे। आकर्षण, दाम्पत्य सुख, सुख, सौंदर्य, ऐश्वर्य, वैभव के कारक शुक्र, जो कला संगीत के कारक प्रतिनिधि करने वाले हैं, वो जब सिंह राशि में आएंगे, जो सूर्य की राशि है, और 24 अगस्त की देर रात तक या 25 अगस्त की सुबह तक रहेंगे और इसके पश्चात वो कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो जैसे ही शुक्र सिंह राशि में आएंगे, शनिदेव की दृष्टि शुक्र पे होगी और मंगल की दृष्टि से भी दृष्ट रहेंगे। अब इस दृष्टि संबंध का भी आपके ऊपर असर पड़ेगा, क्योंकि शनि की दृष्टि शुक्र पर अगर हो तो ज्योतिष शास्त्र कहता है राजयोग भंग। अब शुक्र पर मंगल की भी दृष्टि है, तो मंगल की दृष्टि जब होती है तो चारित्रिक कमजोरी कराता है, चरित्र थोड़ा गड़बड़ होता है। दो पाप ग्रहों की दृष्टि शुक्र पर होगी तो एक तो चारित्रिक कमजोरी है, यानी कि एक्स्ट्रा मेडिकल अफेयर हो सकते हैं, गलत कार्यों में जा सकते हैं, इनसे बचने की आवश्यकता है। लाभ क्या होगा और कमियों से कैसे बचें, जानेंगे विस्तार से। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। Kark Rashi, शुक्र सिंह राशि में आएंगे तो आपका आकर्षण बढ़ेगा, व्यापार में लाभ होगा, भावनात्मक रूप से आप और सेंसिटिव होंगे। स्वास्थ्य का बस थोड़ा सा ख्याल रखिएगा, अपने आप को थोड़ा और बेहतर करें, आंतरिक रूप से ठीक होने का प्रयास करेंगे। व्यापारी भाइयों को लाभ बढ़ेगा और सहकर्मी का सपोर्ट भी आपको प्राप्त होता है इस पीरियड में दिखेगा। वहीं दूसरी तरफ देखिए, सही मायनों में शुक्र धन प्राप्ति के आपके लिए प्रबल संभावना बनाएंगे और कर्क वालों धन भाव में उपस्थित जो शुक्र हैं उनकी दृष्टि से सुखों में वृद्धि होगी, धन आएगा, धार्मिक यात्राएं करवाएंगे, घर में मांगलिक कार्यक्रम हो सकते हैं, यानी शुक्र का ये महापरिवर्तन ओवरऑल आपके लिए शुभ रहेगा।
क्योंकि द्वितीय भाव में आने से वाणी का प्रभाव बढ़ेगा, आसानी से चीज़ों पर आप नियंत्रण कर पाएंगे। अनुबंध पर हस्ताक्षर करना हो तो उस दृष्टि से भी यह समय अनुकूल है। कार्य क्षेत्र में षड्यंत्र का शिकार होने से बचिएगा, किसी पर भी आंखें बंद कर भरोसा ना करें और कोर्ट कचहरी संबंधी कोई मामला हो तो बाहर सुलझाने में आपकी बुद्धिमानी होगी। इस योग को, ये जो शुक्र यहाँ पर आए हैं आपके धन भाव में बैठे हैं, धनी योग कहा जाता है। और धनी योग का मतलब है बार बार कई बार धन देगा। कुटुंब के माध्यम से धन आएगा, मांगलिक कार्यक्रम की स्थिति बनेगी। शनि की दृष्टि है तो सुस्वादिष्ट भोजन का आनंद लेंगे और थोड़ा सा मद्यपान की तरफ झुकाव हो सकता है, इनसे बचिएगा। वस्त्र आभूषण, मकान भवन का सुख मिलेगा। स्वास्थ्य की दृष्टिकोण से माँ के स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखिएगा तो अच्छा रहेगा। और अष्टम पर दृष्टि शुक्र का बड़ा दिक्कत नहीं है, लेकिन शनिदेव के कारण आयु वृद्धि जरूर होगा। और धन धान्य पूरी तरह से आपका बढ़ रहा है क्योंकि महाधन योग बना हुआ है। सामान्य अगर शब्द में जाने तो माँ लक्ष्मी की कृपा भर भर कर बरसेगी। हाँ, खान पान का ख्याल रखें और अपने आप को श्रेष्ठ बनाए रखें। वैसे विपरीत लिंगी व्यक्तियों में आपका सम्मान खास तौर पर बढ़ेगा, लेकिन अपने चरित्र को पवित्र बनाए रखिएगा तो ज़्यादा अच्छा है। इस समय नॉन वेज से थोड़ा सा दूरी बनाकर रखिए तो बहुत अच्छा रहेगा। तो शुक्र के लिए आपके लिए ये गोचर जो है परिणाम ओवरऑल आपके लिए उत्तम है, क्योंकि शनि और मंगल की दृष्टि है तो चरित्र को थोड़ा कंट्रोल में रखना आवश्यक है। एक्स्ट्रा मेडिकल अफेयर जैसी चीज़ें में ना पड़े, इसका ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। और हम आपसे विदा लेते हैं। उपाय के तौर पर ओम सुम शुक्राय नमः भोर के समय या रात सोने के पहले जप लें। शारीरिक सौंदर्य को तो बढ़ाएंगे ही, आपका आंतरिक सौंदर्य भी बढ़ेगा। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।